लेते हैं लबेल को लबेल।
हेलो।
हाँ जी।
अ, अच्छा मेरे अभी मेरे जहन में एक बात आई है अगर आपको पसंद ना आए तो आप जल्दी से ख़त्म कर देना।
मैं आपको निकाल दूंगा बाहर।
जी <laughs> निकाल देना। अच्छा मैं आमना की बात से मेरे जहन में एक बात आई कि पाकिस्तान में विक्टिम्स के साथ क्या सलूक होता है या जो है वो कह देते हैं इज्जत उतार दी औरतों की या इज्जत उड़ा दी कुछ तरह का
लूट दी।
लूट दी। तो मेरे ख्याल में कि पहला इल्ज़ाम जो आजकल क्रिश्चियन और हिंदू लड़कियों के साथ हो रहा है वो पूरी सोसाइटी जो है ना वो इस बात में लग जाएगी कि कसूर इस लड़की का है उसने उस बंदे को दावत दी अपनी तरफ वो इस चीज में राजी थी जितना मर्जी शोर मचा दे। वो चा, चाहे तो हमारी पुलिस हो जो मर, जो मर्जी जो हुकूमत का इदारा है वो सभी लोग यही कहेंगे कि इस लड़की की मर्जी थी। और मैं इस बात से पक्के यकीन से इसलिए कह रही हूँ कि मेरा एक्सपीरियंस हुआ है और मैं आज आपको बताती हूँ कि पुलिस वाले ने मेरे साथ क्या किया था। जब मेरी इज्जत उड़ा दी गई थी तो आपको मैं बताती हूँ मेरे ख्याल में दो महीने बाद जब डीएनए होना था तो डीएनए के लिए जिन लोगों ने मेरे साथ गलत किया था पुलिस की वही गाड़ी में मैं बैठी थी मेरी माँ बैठी थी और जिन लोगों ने मुझे इतना दुख पहुंचाया था वो मेरे साथ बैठे हुए थे डीएनए करवाने के लिए। उन लोगों ने मुझे पहले से एड्रेस नहीं दिया उन लोगों ने मुझे पहले से कुछ नहीं बताया पुलिस स्टेशन बुलाया सेम गाड़ी में सबको बिठा के ले गए गए हैं और उनके सामने जो है वो मेरे से सवाल पूछे जा रहे थे पुलिस वाला मेरी जगह जवाब दे रहा था। तो इन अगर आप कहें कि इनका कोई हल निकलेगा या जो क्रिश्चियंस लड़कियों के सभी हो, हो रहा है उनके साथ पाकिस्तान नहीं बदलने वाला।
ये आपने जो बात बताई है मैं अब इसको मुझे नहीं ऑब्वियसली पता था इन बातों का लेकिन मुझे बड़ी हैरत हो रही है। और फिर ये लोग इन मुझे हैरत ये होती है कि फिर ये लोग मुंह अड के गोरों को बुरा भला कहते हैं वो बगैरत हैं। इनको ये नहीं पता कि विक्टिम इम्पैक्ट स्टेटमेंट जो ये लेते हैं अगर किसी मगरिब में किसी औरत के साथ ऐसे हो जाए तो जब उसको अदालत में लेके जाते हैं तो उसको, उसका सामना जो मुजरिम होता है, जिसके ऊपर इल्ज़ाम होता है, उसका सामना तब भी नहीं करवाता। ये बगैरत गोरे जो हैं। और ये आप मुझे बता रही हैं कि उसी वैन में बैठा के ऐसी कैजुअल सी कन्वर्सेशन हो रही है और ये वो गैरत वाले लोग हैं।
बिल्कुल।
गैरत वाला सिस्टम है कि एक ही मोबाइल में जो वो डाला होता है पुलिस वाला, उसके अंदर बिठाया हुआ है एक ही जगह पे सारों को। तो आपने कोई एहतजाज नहीं किया कि इनको अलहदा से लेके जाओ या आप
वो चीखना शुरू हो जाते थे पुलिस वाले कि बीबी बैठो, इसी तरह जाना है। वो वो ये कि अगर कोई विक्टिम बोलेगी ना तो वो आपको सुनना पड़ेगा, क्योंकि आपका ही तो कसूर है, आप क्यों पढ़ने गई थी, आप क्यों घर से निकली थी? जब मेरे साथ ऐसा हुआ, मुझे सड़क पे फेंक दिया, तो मैंने बस में बैठे लोगों से जब मैंने कहा ना कि वो बंदा भी वहीं पे था जिन्होंने फेंका, मैंने उनसे कहा देखें मेरे साथ ये हुआ है, तो उस बाबे ने मुझे बोला बेटा ये घर जाके अपने माँ बाप को बताना जो तुम्हें पढ़ने भेजते हैं। तो ये यहाँ तक कि मैंने जब उस बन, जब मुझे पहचान करनी थी दो हफ्ते के दौरान, तो मैंने पहली जब बार अपने उस मुजरिम को देखा, मेरी माँ मेरे साथ थी और कुछ पुलिस वाले कुछ अच्छे भी थे, लेकिन वो बड़ी पोस्ट पे थे।
या
तो मैंने पहली जब बार देखा तो मैं चीख उठी कि मैं अपनी माँ को पकड़ के रोना शुरू हो गई और चीख उठी, और जितने लोग उस रूम में थे उनकी आंखों में भी आंसू आ गए। लेकिन कुछ हफ्ते बाद वही लोग उसी वैन में बैठ गए के गए, और जो मेरे इलाके के लोग हैं वो मेरे बाप को मशवरे ये दे रहे थे कि इसकी शादी करवा दो जिसने इसके साथ गलत किया है। तो मैं अब नंबर सही नहीं बताऊंगी, अगर आपने ये स्टोरी पढ़नी होगी तो मैं आपको अलग से भेज दूंगी। लेकिन जो मेरे इलाके के लोग थे उन्होंने जब ये मशवरा दिया तो मेरे बाप ने कहा कि वो तो पांच छह लोग हैं, अब क्या मैं पांच छह लोगों को आ, उसको कर दूं, उससे उसकी शादी कर दूं? और वो पांच छह लोग जो थे वो शादीशुदा, बच्चों वाले, खूबसूरत बीवियां थी उनकी, और अच्छे आ, मतलब एक तो अमीर होते हैं और एक अमीर के साथ जिनका गलत करेक्टर भी होता है, वो जो इलाके के सियासतदान और गोलियां शोलियां लेके फिरते हैं। और मेरे घर वालों ने तो कभी पुलिस नहीं थी देखी, मेरे घर वालों को तो पता ही नहीं था कि ये केस होता कैसे, और 18 साल की उम्र में मुझे किस तरह से आ, मुझे खुद नहीं था पता, लड़कियों को वहां पे नहीं पता होता है।
लेकिन ये जब जैसा ही कोई केस इस तरह का आगे आता है, इस इस तरह के केसों में पैसा कमाने वाले विक्टिम का नाम लेके बहुत सारे लोग आ, आ जाते हैं आगे। और अगर आपका केस किसी वो जज के पास चला भी जाता है, जो मेरा पर्सनली हुआ था, मैं बड़ी खुश हो रही थी कि पुलिस की रिपोर्ट मुकम्मल हो गई है, अब फैसला होगा। और मुझे किसी की बाहर से कॉल आई थी, बेटा ये फैसला कभी नहीं होगा, तू निकल यहाँ से, अगर जिंदा रहना चाह। मेरे घर में फायरिंग हुई, मेरे बाप को मारा, मेरे भाई को मारा, मेरी और जो इज्जत का वो होता है ना कि इज्जत, हमारी इज्जत पे दाग लगा दिया हमारी बेटी ने। मेरे हमसायों ने ये बोला कि इसके लिए मतलब सात क्या सत्रह भी होते तो इसको फर्क नहीं पड़ता। और ये मर्द बोल रहे थे, लोग हमारे घर के सामने से थूक के गुजरते थे, ये सोसाइटी वाले लोग थे। तो कोई भी विक्टिम होगी, ये आप ये ना कहें कि अगर मेरा केस पुलिस के पास चला गया तो मैं मुझे कोई फैसला सुनाई देगा। वो जो माई मुख्तार हैं उसके केस को इतने साल लग गए थे, तो इनको इस जिंदगी में तो इंसाफ नहीं मिलने वाला कभी। वो इस इस दुख के साथ मर जाएगी वो औरत। खैर, वहां से अब अगर निकलना भी हो तो फिर भी हमारे सोसाइटी के मेरी माँ की सहेलियां बोलना शुरू हो गई, बाहर जाएगी तो प्रोस्टिट्यूट बन जाएगी, इसका मजहब बदल दिया जाएगा। तब मेरी माँ फिर से लड़ना शुरू हो जाई हो गई कि मतलब तेरे से गलत काम करवाएंगे। तो मैंने कहा माँ यहाँ पे मेरा इमेज क्या है, यहाँ पे भी मैं तो एक प्रोस्टिट्यूट हूँ। माँ ने तंग आके गला दबाने की कोशिश की, बाप ने मारा जो है, माँ ने यहाँ तक कहा कि इसको बेच दो इस इसकी वजह से। और मेरी माँ ने धमकी दी कि अगर तू अब मानेगी नहीं तो तेरी जो छोटी बहन आठ साल की, उसकी बारह साल में शादी कर दी जाएगी। तो ये जो विक्टिम है वो पूरे खानदान का वजन जो है वो सर पे उठाता है और पूरा खानदान आपकी टीवी पे स्टोरीज देख के मजे लेता है। कोई इस विक्टिम से आके ये नहीं पूछता कि तुम कैसा फील कर रही हो, तुम तुम्हें कोई जो है वो साइकेट्रिस्ट की हेल्प चाहिए या तुम जख्मी हो या तुम्हें कोई दवाई चाहिए, कोई इन लोगों से नहीं पूछता। और एंड पे आके घर वालों से लड़के सब कुछ करके अगर मैं बाहर निकल आई तो <laughs> मेरी इज्जत बन गई। लोग अब मेरी माँ से पूछते हैं कि कहाँ है, कैसी है, क्या कर रही है, तो मैं कहती हूँ कि माँ बोलो मर गई है।
अब रि, सारे रिश्तेदार भी आ गए क्यों, क्योंकि बाहर आप दरख्तों पे पैसे लग रहे हैं या मेरे से खानदान वालों को कोई फ़ायदा हासिल हो रहा है कि वो अब मेरे हाल हाल पूछ रहे हैं। और फिर आपके जो इस तरह के विक्टिम्स होते हैं वो फ़ौरन से रिश्ते भी आना शुरू हो जाते हैं उन लोगों के कि इससे शादी कर लो, इससे। और वो क्या होते हैं जो 40 साल के 45 साल के, मैं सत्रह साल की थी और मेरा कज़न 45 साल का था जिससे मेरी शादी होने वाली। और कानून वाले आपका उसी जो आपके मुजरिम हैं उन्हीं के खानदान वाले आपके घर भी आ सकते हैं ये कहने के लिए कि सुलह कर लो। और सुलह और माफ़ी जो है ना वो लड़की से नहीं पूछी जाएगी, वो लड़की के बाप को कहा जाएगा, भाई को कहा जाएगा सुलह कर लो, दो लाख ले लो, तीन लाख ले लो, माफ कर दो। और जब मेरे घर में मोहल्ले वाले और पूरे इलाके के लोग आ रहे थे तो मैं मुझे ये लग रहा था कि यार मेरी इज्जत नहीं लूटी, ये गांव वालों की इज्जत लूट गई है, क्योंकि ये इनको ज्यादा दुख हो रहा है इस चीज का कि इनको माफी दे दो, लेकिन मेरा भी तो पूछो, मेरी पढ़ाई छूट गई है, मैं घर से बाहर नहीं निकल सकती हूँ और मैं एक तरह की मर चुकी हूँ। मेरे पास, मैं अगर अच्छा कपड़ा भी पहनूंगी ना तो तब भी मेरे पे उंगली उठेगी, मैं अगर खाऊंगी भी ना तो तब भी मेरे पे उंगली उठेगी कि तू जिंदा क्यों है, मर जा अब। और ये हमारे कानूनदान, सियासतदान, ये गवर्नर हाउस में मैं गई थी उस जमाने में, और मेरे बाप ने उससे कहा कि हमें खतरा है, हम वहां पे नहीं रह सकते। तो उन गवर्नर साहब ने अपनी बड़ी सी चेयर पे जा बैठ के बोलते हैं सफर करो ना, कुरान पाक में लिखा है सफर करो। अरे बेटी के इलाज में बाप ने सब कुछ बेच दिया है, बाप अपनी जान बचा बचाने के लिए, घर बचाने के लिए कुछ कर रहा है, और ये हमारी हुकूमत हमें कह रही है कि जो घर इतने सालों से तुमने बनाया वो छोड़ के कहीं और चले जाओ। और ये मुजरिम नहीं, विक्टिम आधी रात को चोरों की तरह घर से भाग रही है अपनी जान बचाने के लिए। और मुझे कॉल्स आते रहे कि मान जा वरना तुझे कत्ल कर देंगे। तो मैं मैं कहती थी आ जाओ यार, मैं तो मरना चाहती हूँ, आके मार दो। सॉरी मैंने आपका <laughs> ज्यादा टाइम ले लिया। मैं आपको ये सब कुछ लोगों को भी समझाना चाहती थी कि अगर कोई बात इस तरह से कर रहा है तो ये सच है। पाकिस्तान को हम बदनाम नहीं कर रहे हैं, वो हमारा भी मुल्क है, हमें भी उससे प्यार है और हम वहां पे पैदा हुए हैं।
लेकिन नहीं भी हो सकता, लेकिन लेकिन नहीं भी हो सकता। जिस जिस मुल्क ने, और जो मैं स्पार्टकस की हमेशा बात करता हूँ कि जिस मुल्क की वजह से एक इंसान की ज़िंदगी में जो ट्रॉमा गुजरा हो, You don't ओ आप पाकिस्तान को कुछ ओ नहीं करती, आप पाकिस्तान को गालियां भी दे देंगी, आप आपका हक बनेगा, क्योंकि इसमें कोई ऐसी बात नहीं है, क्योंकि आप लोग विक्टिम हैं। ये जो बातें जो ये आर्म चेयर की लग्जरी से जो लोग बैठ के बातें करते हैं, जो बड़े बड़े नारे मारते हैं, सेल्फ राइचियस बातें करते हैं, ये एक प्रिविलेज पोजीशन से कर रहे होते हैं जिन्होंने कुछ नहीं देखा होता, जिनको सब कुछ याद आ रहा होता। ये इसमें आपको you don't have to make any apology for this, क्योंकि ये obviously I am really sorry, आपने मुझे नहीं पता था कि आपने ये बात करनी थी, क्योंकि ये आपका अपना ऑब्वियसली डिसीजन है। और पहले तो मैं आपसे ये पूछूंगा कि ये जो इतना ट्रॉमेटिक एक्सपीरियंस है, आप मुझे पता है आप यूरोप में कहीं पे रहती हैं, तो क्या आपने किसी आ, कोई थेरेपी वगैरह की किसी से, कोई आ, कोई इसका कोई, क्योंकि जो ट्रॉमा जो होता है इसको जो मैंने जहाँ तक सुना है, I am no expert, कि इसको आप सिर्फ ऐसे नहीं कर सकते, यानी इसको दबा के नहीं रख सकते, you have to speak with professionals. आपने किसी से बात की है इसके ऊपर? और
जी बिल्कुल, मैं अम, दो साल तक साइकेट्रिस्ट के पास जाती रही हूँ, लेकिन उस पे मैंने नोट किया कि उससे जाने से ना कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था मुझे, क्योंकि मैं खुद एक्सेप्ट नहीं थी कर रही। मैं खुद को पिंच करके देखती थी कि मैं ज़िंदा हूँ या मैं ख्वाब देख रही हूँ, क्योंकि मैं एक्सेप्ट ही नहीं थी कर रही कि मेरे साथ हुआ क्या है, मैंने किया क्या है। और जब मैंने एक्सेप्ट कर लिया कि मेरे साथ ये हुआ है और अ, ये मेरी ज़िंदगी का हिस्सा है, इस हिस्से को मैं कभी निकाल नहीं सकती, तब मैंने बोलना शुरू कर दिया। मैंने यूनिवर्सिटीज यहाँ पे जाके बताना कि ऑनर किलिंग है, हमारी सोसाइटी में है, माँ बाप भी जो हैं वो नहीं साथ देंगे। पुलिस वालों के साथ बोलना शुरू कर दिया कि जो इमिग्रेंट्स आए हैं उनके बच्चों की सुने, उनका रवैया देखें और उनका साथ दें, क्योंकि बाहर के लोगों को नहीं पता। और मैं जितनी स्ट्रांग बन चुकी हूँ कि मैं बड़ी इजीली इस कहानी के बारे में बोल सकती हूँ, लेकिन मुझे दुख होता है जो लोग इसी सिचुएशन से बार बार गुजर रहे हैं और बार बार लोग कह रहे हैं कि लड़की का ही कसूर है और हुकूमत और ये जो इदारे हैं पुलिस वाले ये कुछ नहीं कर रहे।
ये जैसे आज ही ये कुछ बच्चियों की मैंने फिर से शेयर की खबर, ये लड़की फूली में गाबर, ये हिंदू सॉरी ये क्रिश्चियन बच्ची तेरह साल की, इसके साथ भी ये काम हुआ। तीन लोगों ने, तीन जानवरों ने ये काम दिखाया। और अब इसके ऊपर ये क्वेश्चन मार्क उठा रहे हैं। मैं कोशिश करूँगा इस राहत ऑस्टिन का ये बच्ची जो है, इसकी ये, इसकी स्टोरी भी है कि इसके साथ भी जिनसी ज़्यादती की गई। और हाँ ये ये ऑब्वियसली एक अब आपसे जो एक विक्टिम है उससे डायरेक्ट बात करके वो एक ऑब्वियसली एक एक अलहदा फीलिंग उसकी होती है। लेकिन मुझे शायद फिर शायद उनके साथ भी यही मसला, वो भी ये काम रोज़ देखते होंगे तो उनके दिल जो है वो सख्त हो चुके होते होंगे कि अभी जो मैं देख रहा था कमेंट्स लोगों के, ऑब्वियसली बड़ी एक इमोशनल सी कैफियत होती है। लेकिन पता नहीं क्या, मेरा ख्याल इंसानियत मर जाती है। इंसानियत एक छोटी सी इंसानियत लोगों की मर जाती है जो तकलीफ़ में देख के मसलहतें देखते हैं। अब जिनकी आप बातें कर रही हैं, अगर उनका असर रसूख था, अगर उनके पास पैसा था, तो ये कैसी रियासत है ये? फिर ये हमें कहते हैं कि हमारी रियासत को बुरा ना कहो, फिर ये कहते हैं मिलाइन किया जा रहा है हमारी रियासत को। यहाँ पे कोई प्राइम मिनिस्टर का बेटा क्यों ना हो, दुनिया का सबसे अमीर तरीन आदमी का बेटा क्यों ना हो, करके दिखाए ना कोई बदमाशी, उसको अदालत में उसी तरह घसीटा जाएगा जिस तरह एक चपड़ासी के बच्चे को घसीटा जाएगा। फिर ये हमें बताते हैं ओ जी हमारा मुल्क को गोरे तो नंगे फिरते हैं, तो ये हैं तो वो हैं। क्या ये लोग ऐसी बनाते हैं? फिर ये अच्छा उधर भी अपने आप को कह देते हैं कि उन्होंने, गोरों ने हमारे इकदार अपना लिए हैं, हमारे तरीके अपना लिए हैं, हमारा इस्लाम उन्होंने अपना लिया। उनको पता भी नहीं इस्लाम में किस स्पेलिंग क्या है। लेकिन चलें, लुक, आपने ये बताया, आपने अपनी कहानी सुनाई, आपको ऑब्वियसली जैसा मैंने आपको बताया मुझे नहीं पता था कि आप कहानी सुनाएंगी अपनी, और, और आपने बताया कि आपने थेरेपी ली है और अब आप इसके ऊपर बात कर सकती हैं, आप कंफर्टेबल हैं, क्योंकि इस तरह की कहानी जो होती है शायद लोगों को बतानी पड़ती है। ये मैं एक बताता हूँ आपको, एक इसी तरह का इसको बड़ा इनकरेज किया जा रहा है वेस्ट में भी कि जो इस तरह होता है अपनी कहानी ज़रूर सुनानी चाहिए, ताकि एक तो ये, एक तो ज़ाहिर बात है मर्द, मर्द इसमें बहुत बड़ा एक कैरेक्टर है। 99% जो ये इस तरह के काम होते हैं वो उस, उसके पीछे मर्द की ही, मर्द ही होता है उसके पीछे। और ये मर्दों की ज़हनी हालत है, जो कि ये वो ज़हनी हालत है, बीमारी है जिसका शिकार 99.9% मर्द ही होते हैं। ये खलीलुर रहमान जैसे जो लोग होते हैं वो बीच में कोई ट्रिवियल सा केस उठा देंगे, ओ देखें जी फलानी औरत के साथ भी ऐसे, फलाने मर्द के साथ भी ऐसा हो गया, यानी ड्रामेबाजी के लिए। तो इसका कोई इक्वल इक्वलेंस नहीं है इसकी। ये मर्द ही ये काम करते हैं, इसलिए ये कहानी सुना के मर्दों को आईना दिखाया जाता है कि उनका इम्पैक्ट क्या होता है। इसकी एक ऑस्ट्रेलियन ऑफ the year जिस लड़की को इस साल अवार्ड दिया था, प्राइम मिनिस्टर ने उसको अवार्ड दिया था, उसके ऊपर तस्मानिया एक रियासत है जहाँ पे होबार्ट है, जो लोग क्रिकेट देखते हैं उनको पता होगा, वहाँ पे एक कानून था कि जो विक्टिम है जिनसी ज़्यादती का, ये बड़ा फजूल सा पुराना सा कानून था कि उसके ऊपर वो बात नहीं कर सकता मीडिया में जाके। ये एक फजूल सा कानून था, कोई पुराना गोरों के पुराने ज़माने का चलता चला आ रहा था, लेकिन इस लड़की ने मुहिम, इसके साथ ज़्यादती हुई थी, यंग लड़की ने, इसने मुहिम शुरू की, इसको खुद इजाज़त नहीं थी, नहीं तो अगर वो करती तो कानून टूट जाता, टेक्निकली हो सकता वो जेल चली जाती, और जो ना होता लेकिन उसका क्रिमिनल रिकॉर्ड हो जाता। उसने मुहिम शुरू की, उस कानून को रिपील करवाया और फिर उसने अपनी कहानी सुनाई पूरी दुनिया के सामने, और उसको फिर उन्होंने ऑस्ट्रेलियन ऑफ द ईयर बताया, क्योंकि पॉइंट ये था कि कहानी सुनाना ये नहीं कि आप हर कोई जो अभी रेडी नहीं है, आपने जिस तरह लबेल ने अपनी कहानी सुनाई, उन्होंने बताया कि किस तरह उन्होंने दो साल थेरेपी की और उसके बाद उन्होंने ये कहानी सुनाई। कहानी सुनाने का मकसद ये है कि ये जो इज्जत लुटी है, ये इसकी वो औरत की नहीं लुटी, ये उस पूरे मुल्क की इज्जत लुटी है जहां पे ये फरसूदा निज़ाम है, जहां पे मर्द को थपकी दी जाती है और वो मर्द तो ऐसे ही होते हैं, वो मर्द तो ऐसे ही काम करते हैं। जिस तरह उस बाबे ने आपको, बुढ़े ने कहा कि तो माँ बाप को कहना था जिन्होंने तुम्हें स्कूल क्यों भेजा, ये इन लोगों की इज्जत लुटी है, लबेल की नहीं इज्जत लुटी। तो ये मकसद है कि कहानी सुनाना क्यों ज़रूरी है, ताकि लोगों के इस तरह के मुआशरों के, ये पूरा मुआशरा ऐसा, इस तरह के मुआशरों के मुंह पे चपेड़े पड़े। एनीवे, बड़ा मुझे दुख भी हुआ, I am sure कि बहुत सारे लोगों को भी ये आपकी कहानी ने टच किया होगा। uh, अगर आप कुछ और कहना चाहती हैं तो प्लीज़ कहिए, अदरवाइज बहुत शुक्रिया।
एक तो मैं ये कहना चाहूंगी कि सॉरी, मैं आमना की बात सुन के ये मेरे जहन में आ गया, और जो लड़कियों की स्टोरी सुन के <laughs> मैं हर स्ट्रीम में कोशिश करती हूँ कि कोई साथ में काम कर लूँ, लेकिन कुछ बातें सुन के मेरे से रुका नहीं जाता, तो इसलिए मैंने कहा कि मैं आप लोगों को बता दूं कि इनका कोई पाकिस्तान में कोई फैसला नहीं होने वाला, इनको कोई इंसाफ नहीं मिलने वाला, बस वो हाईलाइट हो जाते हैं और बहुत सारे केस जो हैं वो पुलिस के पास रजिस्टर नहीं होते हैं। बहुत सारे केस ऐसे हैं जिनको जिनको दबा लिया जाता है।
हाँ, नहीं होते रजिस्टर, या
और मेरा मकसद दुख देने का नहीं था किसी को।
नहीं नहीं, ये दुख नहीं है, ये मैं ऑब्वियसली मैंने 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 भी ये नहीं कहा कि दुख देने का। आ, मैं आपको ये कह रहा हूँ, ये आपने जो बताया ये बहादुरी का काम है, और ये कहानियाँ तो बल्कि मज़ीद सुनानी चाहिए, लेकिन इन योर ओन टाइम, यानी जब आपने थेरेपी की, आप इमोशनली स्टेबल हो गए हैं, तो तब आपने ये कहानी सुनाई है। लेकिन बहरहाल चलें, बहुत शुक्रिया आपका आने का।
बहुत शुक्रिया, thank you.
Thank you very much Label. मेरे इस नेक काम को जारी रखने के लिए मुझे Paypal या Patreon पे ज़रूर सपोर्ट कीजिए, ताकि मैं अपना पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा सकूं।